नोश्कार तो आज हम आपके लेकर आए जोग्रफी का पेपर थार्ड पेपर बन टू और जो आज तीस तरह है हम आपके लेकर आए इसे पहले जो पार्ड बन और टू थे जोग्रफी के वह हम आपको इस चैनल के जरी इन भूमिशन उसकी दे चुके वीडियो अपलोड हो च है वो आपको ओल्ड क्वेशन पेपर आपको इसी चैनल पर मिलेगा तो आप चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें बैल आइकन को जरूर दुवाईगा ताकि हम आपको डेली इन पॉमेशन देते रहे तो वीडियो को शुरू करते है तो पेपर थार्ड आप अपनी स्क्रीन पर देख रहे हैं पहला क्वेशन आपसे पूछा गया था जोगरभी का इवेपर थार्ड है निर्मे से कौन सा एक वपर स्टेट है ये आपको बताना था तो आपसन जो आपके स्क्रीन पर आ रहे हैं सिरलंका पाकिस्तान नेवाल या इन में से कोई नहीं दूई आपको ब प्रोटोकॉल आपने नाम सुना होगा इसका प्रोटोकॉल का उलंगन किया वह तो आपने जर्चा में सुना होगा इसका नाम तो इसका आपको अंसर देना था तो इसका जो स्वच परवर्ण और चलवायू परिवर्तन है ये क्योटो प्रोटोकॉल ये बिल्कुल इसका सह समबंदी थीर क्या हैं पोसक्वारण संब्सक्राएं अगर आप हमारे सैनल संगरें, पर या हिम नोलेज या हिम स्टार्ट पर नहीं तो आप उनसे बिल्चूर सकते हैं कि प्रकार के आपको जो भी इन्फोमेशन चाहिए होती वो हम आपको उन्चैनल पर देते हैं प्रकार के तो निचे देगे कोटों का सही उत्रकत चाहिन करेंगा तो तालिका में क्या क्या था ये पर परकार और बरसा में जो इसका Question number आप देख रहे हैं अपने स्ट्रेंट पर इसका जो डी मुझा बिल्कुल बर्सा में का यह बार्श वने वाला बादल यह बिल्कुल सही है तो ओप्षन जो आपकी स्ट्रेंट पर आ रहे थे इसका question number 4 का था यह बिल्कुल सही था अगर ले कॉछन आपसे पूछा गया था, कोपेंट परनाली में दुरूवीय जलवायू किस पकार से नामित है? जोगरफिय का पेपर ठर्ड हम आपको यह पता रहे हैं तो यह आपको बताना था कोपेंट परनाली में किस पकार से 21 रूप में नामित है? Q5 का आपको अंसर देना था तो E इसका बिलकुल सही हो Q6 था हरिकेन नाम उसन कट बन दिये चक्रबातों को कहां दिया जाता है यह आपको बताना था यह हरिकेन नाम यह एक बर्ड है और इसका आपको बताना था हरीकेन नाम जो है यह उसन बन दिये चब जगरबातों को कहां दिये जाता है क्वेशन नमबर 6 का आपको बताना था तो उत्री अंडरलाटिक महसागर इसका बिलकुल सही था क्वेशन नमबर 7 था और इसका आपको अंसर देना था चिली और एबम पेरू के तट पर ठंडे पानी के उपर चणने से बनने वाली समुंद्री धारा है यह आपको बताना तो तो यह हैं बोल्ट धारा यह बिलकुल सही था क्वेशन नमबर 7 का और अगला क्वेशन आपसे पूछा गया था नेल में से कौन सा कतन मोजबिक धारा के लिए सत्या है कतन आपकी सग्रेन पर आ रहे हैं क्वेशन नमबर 8 आप देख रहे हैं और इसका आपको बताना था तो Q8 में कौन-कौन से गरम जल धारा हिन्द महसागे की भी सुच्छत धारा का हिस्षा दक्सिन की तरफ बहाब अंगुलास धारा से मिलती है और ओप्शन जो थे आपके इसमें दिये हुए थे तो इसका आपको बताना था तो इसका जो यह सही है सब तो इसका जो डी यही बिलकुल सही होगा Question number 9 था आपसे पूछा गया था बाइस पेर या जैब मंडल सबसे पहले किस ने प्रेयोग किया था यह आपको बताना था तो 9 का जो adverse ways है ये बिलकुल सही होगा और question number 10 था ये आपसे पूचा गया था निम्न मेंसे कवास की खेती के लिए सबसे उप्योक्त मरीधा कौन सी है ये आपको बताना था कवास की खेती के लिए सबसे उप्योक्त मरीधा कौन सी है यह आपको पूछा गया था इसमें तो रेगुर में टीज वह यह बिलकुल सही हो गए इसका Question number 11 था और यह आपको option इसमें बताया हुए था हिन में से बिचार कीजिए का और कौन सा कतन सही सुमेले था इसमें आपको बताना था Question number 11 था और 11 का आपको अंसर देना था तो जैसे यह नैनी जील काम पर ही आपकी स्क्रीन पर आ रही बैट लैन्ड लोकटक जील गोकर बैट लैन्ड और नोला लो नार जील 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 का जील लेंगूर बैट लैन्ड इन में से जो सही सुमेलित हुई है वो आपको बताना था क सम्वाम पर ही यह तो question number 11 था और 11 का आपको अंसर देना था तो इसका जो राइट ऑन्सर था आपको साश्टा तो इस का जो यह नैनी जील यह बिल्कुस совершенно है इसका आपको पहले बताया था इस पगार से आपको English में आएंगे question और एसके बाद हिंधी में आपको question आते आपके choice होगे कि आप Hindi में पढ़ना चाते क्योंकि आपको उसी परिकार से आपको वो mark करने पड़ते हैं MCQ में तो इस पगार से आपको यह question पूछे जाते फिर आपको option में आपको सही और गल्द इसमें देने पड़ते हैं पढ़ने के लिए आप Hindi में पढ़ सकते हैं इंगलिस में भी पढ़ सकते हैं तो दोनों language में आपको दिये जाते हैं और भारत के आप किसी भी state से अगर आप सेट या नेट के ओल्ड question पर पर चाहिए तो इस चैनल पर आप बनी का चैनल को सस्क्राइब जरूर करें निम्न कित पर बिचार करीगा question number 12 था और इसमें बताया था जारिया कोईलाक शेतर कॉर्बा कोईलाक शेतर उमारिया कोईलाक शेतर तो यह सब का हैं यह आपको बता पर चैनल कोईलाक शेतर निम्न कित मेंसे कौन सा सेर दामोदर नदी के तरड पर स्थित है यह आपको बताना था तो दामोदर नदी के तरड पर कौन सा सेर है यह असन सोल यह बिलकुल सही होगा इसका question number 14 था और आप से पूछा गया था निम्न मेंसे कौन सा हीमाने जलोर निक्षेप नहीं है question number 14 का आपको अंसर देना था तो यह जिसका होर नहीं बिलकुल सही होगा question number 15 था यह आपसे पूछा गया था समान नहीं है अपरदन चक्र संबंदित है यह आपको बताना था तो इसका जो नदीय अपरदन से है बिलकुल सही होगा इसका अगला question था question number 16 दक्सिन अमेरिका में Amazon Basin के भूम मद्य रेखिये बनो को किस नाम से जाना जाता है question number 16 का अगर आप में से जो पहली वार नेट यह सैट का paper दे रहे है उनके लिए बहुत ही मातबोन question हो गई यह और जिन लोगोंने पहले question paper नहीं देखा तो बहु भी देख सकते हैं वीडियो को आपने like चुरूर करना है question number 16 था और आपको इसमें बताना था कि यह जो Amazon Basin के भूम मद्य रेखिये बनों को किस नाम से जाना जाता है तो यह आपको बताना तो तो सेल बाजो इसका बिलकुल सही होगा और अगला question था आपको बताना था तो सेडर कौन जो है वो जो आर वाटर भंबर उसन कट बन दिये तुपान या जोवाला मुखी तो इसका जोवाला मुखी बिलकुल सही हो गाई है किस देश को केरिवियन सागर का मोती कहा जाता है यह आपको बताना था कियोबा अगुला पाहमास या जैमेक कि योपा यह कि इसका बिलकुल सही है था कि एले इनों ने उन खिर किस वासार से समंदी सब्सक्राइब को बताना तो कस्न नमर 19 था और एक बात और महत्वपूर्ण आपके लिए मैं बता देता हूं इसी में की जो इससे पहले आपके पेपर टू और थ्री पहले बवन पहला पेपर बन उता था आपका उसके बाद प पेपर में आप आएंगे तो अब दो पेपर होगे आप नेट से वाया सैट से आपका चुछ सिर्फ दो पेपर होगे इसमें क्वेशन नमबर 19 था और 19 का आपको बताना था एल निनो निनो किस वासा से समंदित है तो 19 का आपको अंसर देना था तो स्पैनिस इसका बिल्कुल सही होगा क्वेशन नमबर 20 था और यह आपको बताना था निनो में से कौन सा सोफ़्ट वेर यह या इसका सोफ़्ट वेर नहीं है यह आपको बताना था तो ओप्शन आपकी स्क्रीन पर आ रहे है आटो कैंड जो इसका बिल्कुल सही था निनो में था 21 और 21 का जो सही है यह द्रातली उचावच यह बिल्कुल उचावच बिल्कुल सही था फिर आपको उसी पकार से ही पूछे गए था किस पहें क्या सही हो गई क्या गल्द हो गई आपको बताना था तो क्वेस्टन था 22 और 22 का आपको अंसर देना था बायो मनल के निजले स्थरों में कम दुवाब होता है यह स्टेर्मेंट बन और स्टेर्मेंट टू जो बायो मनल के ओपिस तरों पर अधिक दाब होता है यह आपको बताना था तो केबल एक दो या इन में से कोई नहीं तो या एक और तीन तो इसमें से क्या है वो एक और दो या cable 2 या cable 1 चैन में से कोई नहीं आपको यह बताना था तो जो dei है इसका विलको सही में बिलको सही होगा Question No.23 था फिर आपको Match करने थे तालिका 1 और 2 को को आपने शुमेलित करना था 23 question NeOOM है q question नमबार तो आपको Match करना था question थे आपके sport को आपने Match करना था स्पोर्ट को आएगा आपका यह फ्रांस से और उसके बाद जो आपका यह कोर्स है यह आपका आएगा जी ओ, इस जो है इसका आएगा आपका पस्टनमबर 23 और 23 में आपको बताना था इनके आपने सुमहलित करना था तो इस पगार से यह SPOT आएगा फ्रांस और कोस आएगा यह आपका USA में और उसके बाद जो C यह आएगा आपका थार्ड में और उसके बाद जो D जो है इन सेट यह आएगा बन में ठीक है तो यह जो आपका C यह आएगा आपका 3rd में इस पकार से हमने इसको match करना है इस पकार से यह match करना है और इस पकार से ही आपको वह यह question में आएंगे और option जो आपके सग्रेन पर था यह यह बिलकुल सही है इसका अगला जो question था आप से पूछा गया था निमन में से सबसे बड़ा किस्तार किसका है यह आपको बताना था question number था 24 और 24 का आपको answer देना था तो यह बिलकुल सही होगा इसका अगला question था question number था 25 आप से पूछा गया था the concept of paradigms was propounded by यह आपको बताना था question number 25 का आपको answer देना था तो इसका जो सही है यह बिलकुल सही आएगा question number 26 the sex sector of female thousand male of four he match up for this in 2011 census was between 26 का आपको बताना था तो यह 950 to 1000 यह बिलकुल सही होगा तो अगला question था question number 27 the longest highway of India is 27 था question number था और एनस जो 7 यह बिलकुल इसका सही रहेगा अगला question था question number what is 28 था what is the name of mid-latitude grassland in South America तो यह आपको बताना था तो इसका जो यह पंपस यह बिलकुल सही होगा 28 का 20 km on the ground in so by the 2 cm on the map what is the RF of the map 29th यह question number है 28 km on ground is on by 2 cm on the map what is the RF of the map यह आपको बताना था 29 का आपको बताना था और C जो इसका यह बिलकुल सही होगा तो हिंदी में हिंदी वालों जो इनके लिए दिये था paradigm की संकल्पना किसके द्वारा प्रपादित यह प्रतिपादित की जाती ही तो यह आपको बताना था 25 का C पर नहीं आपको बता दिया कोहन चुआ और 2,011 के जन्रा गन्ना के अनुसार यह 950 एक असार पर यह बिलकुल सही था बात कर सबसे लंबा राजमार्क N7 यह बिलकुल सही था और उसके बाद रक्षिन अफरीका के मद्य अकांक्चे गास के मैदान का नाम है यह आपको ब दरातल पर 20 किलोमेटर के दूरी पर महानचेटर 2 सेंटिमेटर द्वारा परदर्शित की जाती है महानचेट का परदर्शित ने बहन बदाई यह आपको बताना था तो यह आपका सीज़ जो इसका बिलकुल सही रहेगा उसके बाद फिर आपको इंग्लिस में क्वेस्टन आएगे अंडर ता स्टैंडर नॉर्माल कर बिट्विन प्लाट्री एस्टी ओफ में दा प्रॉप्रेशन ऑफ दा और जैवेशन इस गिवन बाई यह आपको बताना था था थार्टी का तो इसका बिट्वें नाइंटी रहता दली है यह आपको नाइंट्वपर सेन आपको बता दी नाइपit निया पर्सेंटे कوقश तो तक कनुबात कि होता हैं तो आपको बता था थार्टी का जो भी एह बिल्को सही है 31 का लानेज बंकर में समान तरहिखा किस कौन पर खींजी जाती है यह आपको बताना था 31 का 31 का जो 45 डिगरी यह बिल्कुछ सही रहेगा और अगला क्वेशन था निवन कित में से कौन सा एक सत्य है 32 का आपको बताना था तो इसका जो राइट हैं सरोगा टाइप एक त्रूटी और केवल ओप सिगनिविकेंस समान है यह बिल्कुछ सही था 33 और यह आपको बताना था बड़े नगरों के आसपास के ग्रामिंड से तरको क्या कहा जाता है 33 आपको यह बताना था तो ग्रामिंड से रिप्रेंच यह बिल्कुछ सही था क्वेशन अमबर 34 था ओजोन पर्थ बाइवनल की किस पर्थ पर स्तित है 34 का आपको अंसर देना था और 34 का जो राइट अंसर था वो था यह समताप मंडल बिल्कु सही था क्वेशन नमबर 35 तज़वार से समंदित प्रगामी तरंग सिधांत किस ने प्रदिपादित की थी या किया था यह आपको बताने और 35 का आपको अंसर देना था पहले का हुआ उसके बाद क्या हुआ 36 का मिलाना था पहले आएगा सुद्जल उसके बाद आएगा हेम नाधिया बर्ब और उसके बाद आएगा आपका सेटीलोब मेटिया और सेट के जंगल यह बिल्कु सही तो इन में से आपके option जो स्क्रीन पर हा रही ही यह रहेंगे आपके option तो यह जो इसका बिलकुर सही होगा Question number 37 था यह आपको बताना था निनमे से भोल मैं अबबाद का संस्थापक कि से का जाता है या जोगरभी मैं अबबाद का संस्थापक कि से का जाता है इंग्लिस में क्वेशन हम आपको दिखा देंगे 37 का आपको अंसर देना था ये होट सोर बिल्कुल सही था क्वेशन नमर 38 था नोर्स और आसपास के क्षित्रों के भी समंद की दीवता क्या धार पर बनने वाले पुगोलिक सेत्रों को किस प्रकार से संदर्वित किया चाता है ये आपको बताना था और इसका जो 38 जो नमर क्वेशन है इसका जो बी आई ये कार्यात्म और निवन मैंसे भार्द में अगरिया दिवास को परवासित करने के लिए माप दंड अधारित नहीं ये क्वेशन नमर 14 था और 40 का आपको बताना था तो 40 का जो D था ये स्तान की बिस्रेशन था बिल्कुल सही है अब क्वेशन था गदी क्या है ये गदी आपको बताना था ये 41 था और 41 का आपको उप्शन बताना था हिमाचल परदेश के वैपारी, राष्तान के वैपारी और भरुनाच परदेश के जूमखिती करने वाले लोग तो इसका हिमाचल परदेश के चरवा है यह बिल्कुल सही है क्वेस्टन नमबर 41 का टी बिल्कुल सही है क्वेस्टन नमबर समान और सेवाओं को प्राप्त करने के लिए लोगों द्वारा थे कि जाने वाली दूरी को क्या कहते है समान रेंज ये बिलकुल सही होगा 41 का और नेन में थे कौन सबसे पराना रिमोट सैंसिंग सुदूर संबेदन कारेकरा में ये आपको बताना था अपने तालिका में आपको इस पकार से ये question दिये होगे और इनको अपने match करना था तो किस पकार से करना था जैसे घर्चन का इस पकार से आज आजएगा और उसके बाद जो ये बुदपार्टन करी आई ये रही गए आपका सर का उसके बाद जो C ये रहेगा आपका सही था 45 का आपको अंसर बताना था वाली अलंबोक बेरेनियों और सेलबिस के बीच पाई जाने वली सप्रचेद रेका विवाजी को क्या कहा जाता है यह आपको बताना था क्वेशन नमबर था 45 और इसका आपको अंसर देना था तो एडमस रेका यह बिलकुल सही है किस बल द्वारा प्रित्वी किस था वर्ध हवाए अपनी पाएं या दाएं और की और बिचलेत होती है में कि जब भावाज चलती है तो किस बल के कारण वो एक दूसरी जैसे कोई या उत्रिया पाएं या दाएं और से बिचलित होती है यह आपको बताना था क्वेशन नमबर 46 ता और 46 का जो घरसन है यह बिलकुल सही जहेगा घरसन के कारण ऐसा होता है क्वेशन नमबर जो 47 था यह आपको बताना था 2018 के बिस अर्थर भूमी दिवस्त का बिस्ये क्या है यह आपको इस पार भी पुछा जा सकता है कि 2019 का टोपिक क्या है तो यह आपको बताना था 47 का तो इसका जो यह बैट लैंड स्पोर्ट सेटल सेस्टेनबल अर्बन फ्योचर यह बिलकुल सही था और अगला कुछ संथा आप से पूछा गया था निवन में से कौन सा डॉक्टर बिंड के रूप में रूप में जाना जाता है निवन में से कौन सा डॉक्टर बिंड के रूप में जाना जाता है तो यह आप्सन आपकी स्क्रीन पार रहे है चिंद को लू और मटन बोरा तो यह आपको बताना था 48 एट का जो आपको सही अंसर देना था ये बिलकुल सही होगा क्वेशन नमर था फोर्टी नाइन आपको ये बदाना था बाहर की जन्गन्ना दोजार ग्यारा कंशार उस्तम साक्ष्टा वाला राज्य के अंदर साथ से प्रदेश कौन से आई ये आपको बदाना था सबसे पढ़ा लिखा स्टेट कौन साही आपको बताना था में इसकी सबसे जो अवादी वहां पर पड़ी लिखे किया है वो आपको बताना था तो इसका आपको बताना था फोर्टे नाइन का जो सी रहेगा ये बिलकुल सही होगा ठीक है इस पकार से आपने ये मैच करना था इनको सी जो इसका केड़े लक्षे दीप और मिंजोरम जो इसके बिलकुल सही होगा था पस नम्बर 15 था और 15 का आपको अंसर बताना था निमें से कौन सा ये गुंबान जीलो नादी से सुमेल नहीं है तो इसका आपको अंसर देना था तो गोविन सागर ये बिलकुल सही है क्योंकि ये सुमेलित नहीं है ठीक है इस पकार से आपको एक्زाम में क्वश्ण आएँगे इसका जो ये सुमेल इतनी ये आएगा केलेरो जेल जो ये माहनादी की नहीं है गोविन सागर सतलो नदी पर है ये बिलकुल सही रहेगा और ये सबी सही है परन्तो ये जो बी है इसका 50 का ये बिलकुल गल्थ है क्वेस्टन नमबर 51 था ओसनिया का नाम कोसनिया नाम का प्यापार प्योकिन बेखरे हुए द्यूइपों में कोसन धर्वित करता है आपको बताना था 51 का जो राइट अंसर था वो आपको देना था तो 51 का जो राइट अंसर वो है मद्याहम दक्षिन परसांत माह सागर ये बिलकुल सही था अलगा कृले संता 52 जे किस impactful मैं दर्मा पास है ये आपको बताना था ये आपको बताना था द्रंफास देटेट तो 52 का आपको अंसर देना था तो कहला चो इसका बिल्कुल सही होगा फिर उसी बगार से आपको यह number of question आपको अगला जो आएगा 53 total number of question जो total आपके question होगे वो आपको मेले कि 75 और number of marks होगे आपके 150 ठीक है लेका 1 को अपने तालिका 2 से मेल करने इनको आप मैंच करोंगे इनको तो इस बगार से आपको यह solve करने हुआ है जैसे यह बरसा वनअनों संधान है इसको आपने मैच करना है तू इसे पकार से अपको यह मैच कर और क्या कया है करने बोने भी आम आपको बता देँ состо इसके बार कि गई ऑनकर टू को हम आपको शुबार deixa लार लागुर आपने मैच करना है यह सेम रहेगा इसका उसके बाद जो अगला रहेगा आपका वो रहेगा यह स्माजिक वहन के और परेवन पौनरबास के इंदर यह रहेगा आपका इलाभ बाद में तो इसका जो और क्वेशन नमर 53 है इसका आएगा आपका जो भी है यह बिलकुत सही अगला क्वेशन था क्वेशन नमर 54 डॉली जो से पहलिक लोग आमतर पर होते हैं यह आपको बताना था क्वेशन नमर 54 था और इसका आपको बताना था लंबे सिर वाले यह बिलकुल सही है एक समाज से दूसरे समाज में भी सर्थ संस्क्री तत्वा और गुनों को कहा जात है यह आपको बताना था तो प्रसरन यह बिलकुल सही हो गस्का और फिर आपको इसी बगार से स्टेडमेंट आएगी कौन सही है कौन गलत है यह आपको बताना था निवन में से कौन सा कतन सही है भारत में कोई प्राइमेट सिटी नहीं है बात का बड़ा कार प्राइमेट स 56 का जो आपको राइड अंसर देना था एक और दो नो ये इसमें उप्शन आपको स्क्रीन पर आ रहे हैं या एक और दो या ना तो एक ना दो तो इसमें से जो इनके सही है वो ये दोनों सही है से ही इसका मिलकुल सही होगा अलोकेशन था 57 भारत में 33 गद्वीदियू का पर दित्व करते हैं ये आपको बताना था तो उप्शन आपकी स्क्रीन पर है निर्मान व्यपार बाने जी और सेवाय परिवान बंडारन और संचार गरेलो द्योग और बेने नवान कारे 57 का आपको बताना था तो इसका जो ये अधारना किस पर अधारीत होती है ये आपको बताना था प्रायमेड सिटी और इसकी जनसंग क्या बिल्कु प्रायमेड सिटी नहीं है अब जो अगला कुशन था अल्पाइन समू को कों से परवत बनाती है ये आपको बताना था 59 का तो अलपस हिमालया रोकी एंडीज यह जो इसके बिल्कुल सही थे इस वकार से आपको पसन आएगे आदिवास के सतानिक सतानिक प्रति रूप क्या यह आपको बताना है फिर क्वेशन नमबर 60 आपको अंसर देना था तो सकुल प्रति रूप सम प्रति रूप या रैंडम प्रति रूप तो या दिवास के सतानिक प्रति रूप है तो यह बिल्कुल सही सब ही होगे इसके आगे कसन नमबर 60 आपको बताना था तो इसका जो डए यह बिल्कुल सही होगा हरा नेला लाल इसके बाद आग अगला इसको आपने बताना था तरशरी ये बिल्को chromobus हो गई सका क्योंकि हिंदी में आपको इसी पकार से ये बढ़ लिखे होते हैं इंगलेश में इजी होता है फॉर्ण तो बहुत से लोग कोंध करते कि आपको हिंदी में पर दें तो आगला क्षेशन था न्मबर 63 बितलिये या एवाइलस एवाइसल नेमन में से किसे समधी थे यह आपको बताना था प्रस्ट उस्टीट था तर्टीक सेटर पिछले पानी पानी का गषेटर गैरे समुंधर या निक्षाथ पर कुस्ताला करेती तो गैरे समुंधर का लिए यरी सेल यी बिल्कुद साहई होगाए इसका है फार कि अल्कुद लेप्टोस ओम क्या है ये आपको बताना था ये आपको बताना था प्रस्ट MOR earbuds लंबा और पतला यह इंमें से को ही नहीं तो ये आपको बताना था तो और पत्राइन यह लेपटिव सॉम बिलकूँस यह है पस्नि घाट को जाना जाता है किस नाम से पस्निगाट है कहां से पाकिस्टान वाली साइटिक तो आपने बताना था यह पस्नि घाट को किस नाम से जाना जाता चांजम्ट-ूर्च हम क tapa及 65 का यह साहतरी जो हो यह बिल्कुल सही होगा, इसका क्षेन no 65 का सी, बिल्कुल सही होगा, अक्ले लाच आपके पूछ थे पूछ गहे था, मिटी की पारंग में तक एक प्रग्रम है, यह आपको बताना था, क्वेशन नम्र 66 था और 66 में आपको जो आपसन आपकी स्क्रेन पर आ रही है संदरता सरंचना गहराई रंग इन मेंसे क्या सही है यह आपको बताना था तो जो ही है एक और दू सर्दता और सरंचना बिल्कुल सही था अगर क्वेशन फिर आपको मैच करने थे इस पगार से आपको इनको मिलाना था एक को बीश से एक को सी से इस पगार से आपको मिलान करना था क्वेशन नम्र 67 तो आपने इनको मैच करना था और किस पगार से मैच करना था वो हम आपको बता जिती है तो केस्ट था यह आपको मैच करने थे इस वहर से जैसरे आपने बार बायद उपघ symbi जो इसको आपने मैच करना था एक आपने करना था यह गोल्ड से को से असी परकार से अरोट सोरन से और सानी बिसने जो स्काल Works paint करना था हैंगेट से और नवन नवन वेशन का परसार जो है इसको आपने मैच करना था यह एंगर स्टेंड से ठीक है तो इस पगार से जो आपका अंसर बनेगा फिर आपका अंसर होगा क्वेशन नमबर था 67 और 67 का जो राइट हैंस वानएगा फिर एको हमने मैच्छ किया बेस्ट B से दो और U को हमने मैच्छ कि अब फो再 minute T此 T इसमा जो राइट है ओझे बेल्गों सेहरेगा फिर आपको इस Вकर्षेक्छ से आपको मिलान करना था तो किसके करना है आपको नहीं पथा रहे तो यह आएगा उसमेंस स्ञेशन την कटबं देनीक डूल शप्रोज कinek शूलंक सहते और इसमेंस के लिंदिय के लेगा वबोर्थ ने होगे जो इसका राइड अंसर था वो ये डी बिल को सही था अगला कुछन आप से पूछा गया था क्वेस्टन नम्बर था 69 और 69 का आपको अंसर देना था नेन मैंसे किसकी हैटसली द्वारा दी गए क्रिस्टी एक सेत्री करण मांदन के रूप में व्योक नहीं किया था यह आपको बताना था और भूमियों प्यों की ग्यान था क्रिस्टी उत्पादन का ओदिश्यम मसेनी गांड का स्तार या फासल उत्पादक था तो इसका डी बिल को सही होगा फिर क्वेस्टन नम्बर 17 था आपको इसको मैच करना था स्ताला क्रिती और उत्पति के कौर्रम कारक जो आपको इनको मैच करना था इस वकार से आपका यह क्वेस्टन आएगा जैसे यह रोडी स्पाइर डिस्कॉंटर्स पॉल जया नेक पॉइंट तो इनको आपने मैच करना था जैसे हमाभी करते आए तो रोडी स्पार जो यह आएगा हीवानिस से डिकाउंट्रस जो आपका यह आएगा बायू पावन और पोल जे जो यह आएगा आपका गोमिगत चल से और उसके बाद जो नेक पॉइंट है यह आपका जाएगा नादी को ठीक है इस पकार सी आपका क्वेस्टन सोलब होगा तो इसका जो राइट अ आपसे पूछा गया था नेमन स्थितियों में से किस एक स्थिति में तापान बिलोमता होने की संभावना है यह आपको बताना तो क्वेस्टन नम्बर सैबंटी बन था और सैबंटी बन का जो सांथ सुबच्च और सर्थ ठंडी रात यह बिलको सही होगा इसका ठीक है तो स पूछे जाते हैं परवाल भीतिया निर्मत होती है क्योंकि मैंने देखें मैंने बहुत से क्वेस्टन पेपर इस चैनल पर डाले हुए है तो अगर आप हीम तक पर नहीं तो हीम तक पर आप जुड़ीगा और हीम नॉलिज पर आपको जो क्वेस्टन पेपर चन काम जिकर क प्रवाल भीत्या निर्मत होती है तो इसका जो चोटी समुंदरी जीव जो चुना पत्र गंकाल समगरी का निर्मान करते है महासागरी कलोरीन समगरी सेया समुंदरी अपसाथ या ज्वालामू की चटान तो इसका जो राइट अंसर था वो डी बिलको सही होगा वैसन नमबर जो 73 है कौन सा देश भूता प्योवर जगा अधिक्तम प्रियोग करता है यह आपको बताना था कौन सा इन मेंसे देश है जो भूता प्योवर जगा अधिक्तम प्रियोग करता है 73 का जो C आइसलेंड यह आइसलेंड बिल्कु सही होगा Question Number Man Chitr के प्रवाने के दार पर सही अभरो ही क्रम को पहचान इए ये आपको बताना तो question number 74 था और 74 का आपको अंसर देना था तो 74 का जो राइट अंसर वो आपको देना था ये जो Candlestal Man Chitr, Stalagritic Man Chitr and Atlas Man Chitr Si पिल्कुल सही होगा इसका उसके बाद फिर आपको इसी बिगार के क्वेशन मिलेंगी नियुक्त कत्रों पर विचार करीगा टैंगा बायोम करनाड़ा इरोप और इसे के बड़े तीन हिस्तों में फैला हुआ है क्वेशन नमबर 75 टैंगा विस्व का सबसे बड़ा बायोम है और कि आपको बदाना था विसका जो लदा यह पैसे यह चीह जा रेखते नहीयुक्त करना थो और पूरी जानकारी के लिए आप हमारे साथ इस चैनल पर बने रहेगा चैनल को सब्सक्राइब करेगा वीडियो को आपने लाइक शुरूर करने है ताकि आपको हम आने वाले टाइम में भी इसी पहर से ओल्ड जू क्वेशन पेपर आपका जिस दिन भी सैट या नेट का पे लिए दिन हम आपको सोल्व क्वेशन पेपर देंगे ताकि आपके जो त्यारी वो अच्छे से हो सके तो हम तक और हम नौलिज इस चैनल को आप सब्सक्राइब कर देजिएगा ताकि आपको जानकारी मिलते रहे हम तक पर आपको कॉर्मेंट जॉप्स के बारे में कोमेशन आपको देते हैं इम तक और हम नौलिज पर आपको ओल्ड क्वेशन पेपर के जानकारी हम देते हैं और साथ में जो भी इंपोर्डेंट न्यूज होती है वह आपको इम तक पर मिल जाएगे आज के लिए तने नमस्काद जन्यबाद जय जय भारत नमस्काद